देख रहे हो किस तरीके से जला हुआ, पूरा पिघल गया, इसीलिए इतना शॉर्ट सर्किट हुआ था और जल गया था, पूरा लाइट हो गया था घर का बंद। और ये देख रहे हो यहाँ पर पूरा आग सर्किट हुआ है, देखिए यहाँ पर पूरा जल चुका है एक स्विच, ये two way switch यहाँ पर। और इसका प्रॉब्लम बता देते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। नमस्कार दोस्तों, एक और नए वीडियो में आप लोग का स्वागत है दोस्तों, और आप देख रहे हो kamlesh electrician चैनल। तो दोस्तों आज की टॉपिक में एक रूम पे हम लोग रिपेयरिंग करने वाले हैं। तो काफ़ी लोग हमारे यूट्यूबर सब्सक्राइबर लोग बोल रहे थे आप वीडियो तो बनाते हो सर, रिपेयरिंग का नहीं बनाते। तो एक हमारे पास एक रिपेयरिंग का वीडियो है अभी, अब हम आपको पूरा डिटेल बताने वाले हैं और काफ़ी जगह ये आप लोग के साथ प्रॉब्लम होता ही होगा ये वाला टॉपिक में। तो चलो आपको बताते हैं। इस बेडरूम पर देखिए हम लोग हैं, उसी बेडरूम में प्रॉब्लम है और क्या कौन सा प्रॉब्लम है आपको बता ही देते हैं। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर स्विच बोर्ड आपको देखने को मिल रहा होगा, यही स्विच बोर्ड पे प्रॉब्लम है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताएंगे two way switch जो प्रॉब्लम है उसको हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें। तो वीडियो पे कंटिन्यू बने रहे। तो दोस्तों वीडियो पे नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना ताकि ऐसा से रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों इस बेडरूम पे हमारा इलेक्ट्रिकल बोर्ड है यहाँ पर, और उधर है हमारा एक और बेड के पास, ठीक है। तो ये दो बोर्ड है स्विच बोर्ड, और इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है, सामने वाले का कहना ये है घर वाले का, यहाँ से शॉर्ट सर्किट हुआ है, पूरा आग लग गया है। और ये कौन सा स्विच है आपको पता ही है ना, ये हमारा two way switch है। और ये two way switch में इस तरीके से आग क्यों लगता है आपको पता ही होगा, हमारी वीडियो देखते होंगे तो, तो नहीं देखते हैं तो इसका हम लोग शॉर्ट वीडियो बनाए थे, काफ़ी लोग सवाल कर रहे थे, तो इसके लिए हम लोग फुल वीडियो लेके आए हैं और हम आपको डिटेल बताने वाले हैं इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करने वाले हैं। तो चलो यहाँ पर देखिए two way switch में आग लगा है और ये देखिए धुआं धुआं हो गया। तो सबसे पहले हम लोग को ये बोर्ड जो है यहाँ से फैन भी नहीं चल रहा है, ओनली एक लाइट था, हम लोग अभी खोले चेक किए तो उसके सोचे पूरा वीडियो बना ही देते हैं आप लोग के लिए। और ये देखिए यहाँ पर जो है ये फैन नहीं चल रहा है, ठीक है। ये देखिए पूरा स्विच हार्ड हो गया है और ये पूरा काला होके आग लग चुका था, ठीक है। तो चलो यहाँ पर बेड के पास भी एक स्विच है, चलो आपको दिखाते हैं। इधर साइड पे जगह नहीं, अभी हम लोग इधर साइड कर रहे थे। तो देखिए यहाँ से ये फैन चल रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से फैन चल रहा है और लाइट तो अभी हम लोग होल्डर के बल्ब बाहर कर दिए, ये चल रहा है। तो चलो वहाँ जो बोर्ड का प्रॉब्लम है आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम हुआ है। बोर्ड को हम लोग खोलते हैं, बाहर करते हैं और आपको दिखाते हैं यहाँ पर प्रॉब्लम क्या हुआ है। और वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए, रिपेयरिंग काम का वीडियो देखना था क्या, तो वीडियो कंटिन्यू बने रहिए, आपको इसका पूरा प्रॉब्लम सॉल्व करके बताएंगे हंड्रेड परसेंट। तो दोस्तों यहाँ पर देख रहे हो किस तरीके से यहाँ पर आग लगा है, पूरा मतलब स्पार्किंग हुआ है, ऐसा शॉर्ट सर्किट हुआ है। देखिए यहाँ पर पूरा जल चुका है एक स्विच, ये two way switch यहाँ पर। और इसका प्रॉब्लम बता देते हैं यहाँ पर क्या हुआ है। तो देखिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रिशियन को बुलाया गया था, बोल रहे थे, तो ये क्या किया है, यहाँ का न्यूट्रल को बाहर कर दिया।
शॉर्ट सर्किट हुआ तो न्यूट्रल बाहर कर दी, क्योंकि ये स्विच जो है ये ये है तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पाए तो हम लोग को बुलाया गया। तो अभी हम लोग इसका प्रॉब्लम पूरा सॉल्व करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या किए हैं, सिंपली फेस आ रहा है, इसमें भी फेस आ रहा है। तो ये फेस न्यूट्रल वाला हमारा जो है क्या है, फेस न्यूट्रल वाला 2 way switch है। तो ये जो है सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाला है ये 2 way switch में, जैसे कि हमारा फेस न्यूट्रल यहाँ पर होता है। तो चलो इसका डायग्राम आपको दिखाते हैं कैसा होता है 2 way switch और प्रॉब्लम क्यों आता है। तो ये प्रॉब्लम हम लोग को समझ आ गया किस लिए हो रहा है ये प्रॉब्लम। हम लोग काफ़ी जगह ये प्रॉब्लम सॉल्व किए हैं, तो यहाँ भी हम लोग सॉल्व कर ही देते हैं, पूरा फाइनल करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व और इसका सोल्यूशन भी बताएंगे कैसे ये प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा 2 way switch का और किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो चलो इसका डायग्राम आपको दिखाते हैं 2 way switch का किस तरीके से ये प्रॉब्लम हो रहा है और क्या क्यों हो रहा है और कौन सा सोल्यूशन है, वो हम आपको डिटेल बताते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर हम लोग आप लोग के लिए क्या लेके आए, यहाँ पर ड्राइंग बना के लाए ताकि कन्फ्यूजन मत हो और 100% प्रॉब्लम यहाँ का सॉल्व हो जाए। तो देखिए हम लोग को यहाँ पर 2 way switch का wiring कितने प्रकार का होता है आपको पता है, यहाँ पर टोटल सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर छः प्रकार का यहाँ पर 2 way switch का wiring किया जाता है। तो इसमें का कौन सा वाला यहाँ wiring हुआ है इस बोर्ड पर, कौन सा वाला हुआ है, कौन कौन बता सकते हैं, कमेंट ज़रूर करना। देखिए यहाँ पर सबसे पहला नंबर, यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर का wiring देखिए यहाँ पर आपको एन एल दिख रहा है, तो यहाँ पर देखने को मिल रहा है, देखिए यहाँ पर स्विच बोर्ड पे एन और एल। तो ये है हमारा पहले नंबर का ये वाला पॉइंट। तो ये क्या किए हैं, यहाँ पर हमारा स्विच जो है इस तरीके से बनाया गया है, तो इसको फेस दिया गया, वहाँ से न्यूट्रल दिया गया, इस तरीके यहाँ पर बनाया गया है, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर ये वाला पॉइंट बनाया गया है क्योंकि एक लाइट और एक पंखे का जो बल्ब पॉइंट रहता है ना, तो इसको दिया जाता है और उधर से भी एक दिया जाता है, तो इस तरीके से ये पॉइंट बनाया गया है। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर देखिए कितने प्रकार का, one two three four five six, तो सिक्स प्रकार का है। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाला आपको बताऊँ कौन सा है, इसमें तो प्रॉब्लम आता है, ये वाले में भी सेम है, इसको क्रॉस किया गया है, माइनस प्लस गया मतलब यहाँ से शॉर्ट सर्किट होता है। चलो आपको स्विच भी खोल के दिखाएंगे यहाँ पर क्यों, जैसे स्विच ऑन ऑफ करते हैं ना, यहाँ पर ये देखिए इस स्विच को जैसे बीच में ऑन ऑफ करेंगे तो ये पत्ती जो है शॉर्ट हो जाता है, इसके कारण जो है फेस न्यूट्रल वाला हंड्रेड फुल सक्सेसफुल नहीं है। पहले जो पुराना स्विच था उसमें अच्छे से काम आता था, अभी के नया स्विच में बिल्कुल काम नहीं आने वाला है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा फर्स्ट नंबर का ये वाला wiring है, ये फर्स्ट और ये सेकंड वाला, तो हम लोग ये दोनों wiring नहीं करने वाले, ये दोनों नहीं करेंगे, ठीक है, इसको नहीं करेंगे। और इसके बाद हमारा तीसरा नंबर आप देख रहे हो, तो इसमें भी हम लोग को शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। ये वाला तीसरा नंबर चौथा नंबर अच्छा ही है, इसमें स्विच ख़राब नहीं होता और शॉर्ट सर्किट नहीं होगा ना, घर वाले को प्रॉब्लम नहीं होगा। और ये देखिए नीचे वाले लोग का तो ये हमारे काम नहीं है। और ये वाले में भी ऐसा है, देखिए यहाँ पर, तो ये वाले भी नहीं करना है अपने को, ठीक है। और ये वाले भी हमारा 2 way switch का है, तो ये हम लोग का सीढ़ी पे पोर्शन में हम लोग को काम आता है दो लैंप को चलाने के लिए, इस तरीके से टेक्निक यूज किया जाता है। तो ये भी हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि ये रूम पे है। तो रूम पे बेस्ट कौन सा है और सीढ़ी पे बेस्ट कौन सा है आपको बता दूं। रूम पे बेस्ट तो ये दोनों हैं, फिर हम लोग करने वाले कौन सा, ये वाला डब्लू वाला। ये डब्लू वाले में क्या होता है आपको बताएंगे, वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए। और ये नॉर्मल वाले में क्या होता है आपको बताएंगे। जैसे कि स्विच ऑन करते हैं यहाँ पर, जैसे ऑन कर दिए और यहाँ पर जैसे कि ऑफ पोजीशन में है, तो इसमें हम लोग को जो है ऑफ पोजीशन और ये भी ऑफ पोजीशन में अपने को करंट फ्लो होगा एलईडी लाइट पे। यहाँ पर लाइट रहेगा तो ये करंट फ्लो हो जाता है। तो उसके लिए हम लोग जो है ये सीधा वाला नहीं करने वाले, हम लोग करने वाले हैं ये भी तो सही है, ओके है, और ये भी ओके है। तो ये हम लोग इसको करने वाले फाइनल, ठीक है। ये वाला डब्लू वाला फाइनल है क्योंकि ये हम लोग का फेस न्यूट्रल यहाँ पर नहीं लगेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर एल जो गया है, यहाँ पर एल गया स्विच पे, तो इसमें न्यूट्रल नहीं मिल रहा है कहीं पे, तो ये शॉर्ट नहीं होगा, ठीक है। इसमें भी ऐसा ही है। फिर हम लोग यहाँ डब्लू वाले में समझाते हैं। न्यूट्रल देखिए यहाँ पर जो हमारा न्यूट्रल गया बल्ब पे यहाँ पर आ गया, उसके बाद फेस जो गया इस स्विच पे गया, तो इसमें हम लोग का प्रॉब्लम नहीं है। फिर यहाँ पर क्या करना है, हम लोग को इसका wiring डालना पड़ेगा दो वायर। तो यहाँ पर देखिए दो वायर तो नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस स्विच बोर्ड से हम लोग को जब डब्लू वाला wiring करेंगे ना, तो इसमें हम लोग को डायरेक्ट वहाँ पर डालना पड़ेगा। और इसमें आपको बता दूँ वायर हल्का सा ज़्यादा लगता है, फिर ये परेशानी नहीं होगा कस्टमर को, और ये वाले में कस्टमर का वायर बचेगा, फिर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होगा, तो टेक्नीशियन को बार बार बुलाना पड़ेगा, उसका खर्चा ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा। तो हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हंड्रेड परसेंट, तो ये डब्लू वाला करेंगे। और ये चौथे नंबर का जो हमारा ये डब्लू वाला है, और इसका हम लोग बहुत जगह किए, अभी आज तक प्रॉब्लम नहीं हुआ। और ये वाले और ये इस दोनों में तो हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम होता है, इसमें भी होता है। फिर क्या होता है, कभी हम लोग ऑन कर देते हैं स्विच और ऑफ पोजीशन में रहता है, तो ऑफ पोजीशन में भी हमारे पंखे लोग में करंट जाता है, लाइट लोग में। तो हम लोग ये वाला डब्लू वाला हंड्रेड परसेंट इसी को यूज करते हैं हर जगह, हमारे जितने भी हाउस wiring करते हैं। तो चलो ये वाला करेंगे, तो यहाँ से हम लोग को डायरेक्ट कहाँ पर बेड के पास जो है दो वायर लेके जाना पड़ेगा। तो दो वायर के लिए हम लोग देख सकते हो यहाँ पर वायर लेके आए, यहाँ पर आइए, तो देखिए दो कलर का लेके आना है हम लोग, क्योंकि ये जो है ना क्रॉस में बनाएंगे तो ये कंफ्यूजन हो जाएगा कौन सा वायर कहाँ गया, तो इसलिए हम लोग दो कलर का लेके आए, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन नहीं हो और आसानी से काम हो जाए अपना, ठीक है। तो ये दोनों वायर है, तो ये दोनों वायर को हम लोग एक लाइट का और फैन का दोनों का two way switch change करने वाले हैं। तो चलो वहाँ से हम लोग बोर्ड से अंडरग्राउंड करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं wiring कैसे करेंगे यहाँ पर और कनेक्शन कैसे चेंज करेंगे। देखिए दो वायर यहाँ से हम लोग two way switch का डाल रहे हैं। यहाँ भी हम लोग बोर्ड खोल के चेक किए ना, तो ये फेस न्यूट्रल डला हुआ है, ठीक है। तो अभी हम आपको लाइट से भी चालू करके दिखाएंगे फेस न्यूट्रल डलने से प्रॉब्लम कैसे हो जाता है। तो चलो यहाँ पर हम लोग दो वायर पहले पहुँचा लेते हैं, उसके बाद हम आपको बताते हैं कैसे इसको चेंज करना है।
से हमारा जो वायर अभी तक, तो देखिए दोस्तों यहीं पर हम लोग वायर लेके आ रहे हैं। देखते हैं यहाँ पर एक, देखिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा वायर एक्स्ट्रा डाल दिए थे, उस स्विच को रिटर्न लिए, फिर से वायर डाल के यहाँ पर ज्वाइंट करके ले आए। और फाइनल देखिए दोस्तों हमारा वायर पहुँच चुका। सोच रहे होंगे फिर ये हम लोग का two way switch वायर है, तो हम लोग क्या करेंगे, हल्का सा ले लेंगे रिटर्न और बाकी वायर को ट्विस्ट कैसे करना है वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए, उसके बाद आपको बताते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा two way switch का दो वायर आ गया, टोटल फोर वायर। और अभी हम लोग इसका wiring बाहर कर लेते हैं। और आपको जो ड्राइंग दिखाए थे ना, ये वाला देखिए, इसमें आपको समझ आ गया, ये फोर वाला जो हम लोग करने वाले हैं, पहले वाला था ये, तो ये करके ये करेंगे। तो चलो इसको पूरा बड़ा ड्राइंग आपको दिखाते हैं कैसे ये होगा, ठीक है। ये देखिए सबसे पहले यहाँ पर ये वाला, ये देखिए ये वाला हमारा ड्राइंग था, इसमें फेस न्यूट्रल शॉर्ट सर्किट हो रहा था, ठीक है। तो इस तरीके से ये हम लोग नहीं करेंगे, हम लोग करने वाले ये वाला है। और इसमें हम लोग का जो है आपको बता देता हूँ क्या करेंगे, इसमें हम लोग को क्रॉस करना है, ये प्लेन है फिर इसको क्रॉस करना है ऐसा, ठीक है। तो ये ऐसा ही रहेगा, बस ये ऐसा जाएगा, ये ऐसा आएगा, तो ठीक है। और ये लैंप है, तो चलो wiring कर दें। और ये ड्राइंग आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और चलो पुराने वाले लोग को बाहर करते हैं हम लोग। और इसको ध्यान देना है, सामने वाला क्या किया है, एक एक वायर जो है यहाँ से हम लोग को एक तरफ न्यूट्रल देना पड़ेगा, एक तरफ फेस देना पड़ेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर हम लोग फेस नहीं देंगे, इसमें हम लोग को ये पंखे का जो पॉइंट है तो पंखे वाला के बीच टर्मिनल पे लगाएंगे। और ये तो चलो इसको रिमूव कर, यहाँ पर देख सकते हो सोलह एम्पियर का स्विच बैठा रहे हैं ये पंखे के लिए और लाइट के लिए। तो हमारे पास है छः एम्पियर का, तो सामने वाला कहना है जल जा रहा था, सोलह एम्पियर ले आया था दुकानदार से मांग के, तो हम लोग अभी सेटअप कर रहे हैं। तो इधर देखिए एक और हम लोग का गलती क्या हुआ है आपको बता देते, इधर स्विच था ना टू ए का, तो हम लोग इधर बैठाने वाले हैं। तो चलो यहाँ पर स्विच लग गया और ये इसका वायर है और ये वाला wiring करने वाले हैं, ठीक है, ये डब्लू वाला ऐसा, ठीक है। तो ये चलो आपको दिखाते हैं कैसा ये wiring होगा। आपको पेपर हटा देते हैं, पूरा प्रैक्टिकल करते हैं। पहले देखिए रेड वाला आपको देखने को मिला, टेप लगा के रखें, इसको हम लोग फैन पे देंगे। तो ये two way switch पे हम लोग कहाँ पर डाल रहे हैं, कौन से पास, ऊपर नीचे, ठीक है। तो हम लोग क्या करें, रेड वाले को पहले यहाँ पर नीचे वाले टर्मिनल पे लगा दिए, ये हो गया एक। और दूसरे वाले को देखिए, दूसरे वाले को यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा लाइट पॉइंट का two way switch है, एक रेड स्विच पे यहाँ पर ये देखिए ये हो गया। उसके बाद यहाँ पर देखने को मिलेगा वाइट कलर का टेप, उसमें हम लोग को पंखे को देना है 2 way switch, ठीक है। तो इसको भी सिंपल ऐसे ही करेंगे, पहले हम लोग येलो वाले नीचे पे लगाएंगे। इसको माइनस प्लस मतलब फेस न्यूट्रल देने का रीज़न ये था यहाँ पर, मतलब अलग-अलग कलर इसलिए दे रहे हैं हम लोग ताकि ये पता चले अपने को डब्लू कनेक्शन पे, ठीक है। ये देखिए ये और ये यहाँ पर कर देते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हम लोग इसमें क्या डालेंगे, सिंपली क्या डालने वाले हैं, इसमें हम लोग इन्वर्टर का पॉइंट डालेंगे, ठीक है। बीच टर्मिनल पे इन्वर्टर का पॉइंट डालेंगे तो हल्का सा यहाँ पर ट्विस्ट करेंगे, यहाँ से यहाँ ओनली इस जगह पे। तो देखिए यहाँ पर हम लोग जो है देखिए येलो वाले नीचे टर्मिनल पे रखे स्विच पे और ब्लू वाले ऊपर में। उसके बाद कौन सा वाला वायर डालना है वो कन्फ्यूजन है ना, यहाँ पर फेस डालें या न्यूट्रल डालें। तो यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, इधर हम लोग फेज पॉइंट करेंगे। पंखे का पॉइंट इधर है और उधर भी गया है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, पंखे वाले पॉइंट पे पंखे को डाल दे रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और वहाँ पर हम लोग को न्यूट्रल को उधर डायरेक्ट करना पड़ेगा। ये पोजीशन पे ना, ये वाला wiring पे हम लोग को न्यूट्रल को एक तरफ डायरेक्ट करना पड़ता है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर एक पॉइंट और है, तो सामने वाला बोल रहा है हम लोग को ट्यूब लाइट पे कनेक्शन चाहिए। तो पहले हम लाइट ऑन कर लेते हैं उधर वाले को, उसके बाद जो है हम लोग इधर का ट्यूबलाइट भी पॉइंट कर देते हैं, नहीं तो अंधेरा हो जाएगा। आप चलो आपको इधर कर ही देते हैं, उसके बाद आप दिखाते हैं। तो देखिए ये हम लोग का जो है पॉइंट वाला जो 2 way switch का था, उसको हम लोग को यहाँ पर सिंपली क्या करेंगे, न्यूट्रल पे ट्विस्ट करेंगे, क्योंकि हम लोग जो है फेस न्यूट्रल वाले नहीं बना रहे। यहाँ पर हम लोग को न्यूट्रल पे डायरेक्ट करेंगे, खाली फेस से ऑन ऑफ होने वाला है 2 way switch से हमारा, ठीक है। तो ये सिंपली यहाँ पर 2 way switch वाले वायर लोग को हम लोग न्यूट्रल कर देंगे। एक लाइट हमारा ऑन भी हो गया, ये हम लोग नॉर्मल किए हैं क्योंकि सामने वाले को ट्यूबलाइट चाहिए था, ठीक है। तो ये ट्विस्ट कर देते हैं, ये हमारा सॉकेट का था, तो इसको 2 way switch का wiring करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फैन रेगुलेटर भी है, उसका भी हम आपको बताएंगे, वीडियो पे कंटिन्यू बने रहिए। और ये देखिए ये फैन पे जुड़ा है, और ये हम लोग क्या किए थे, फेस वाले को रेड वाले जैसे येलो वाले को हम लोग नीचे किए थे ना, सिंपली इसमें ऊपर करना है, ठीक है। तो ये डब्लू टेप का क्रॉस होगा, ये हो गया हमारा येलो वाला वायर ऊपर, और उसके बाद जो है ये ब्लू वाला नीचे होगा, ठीक है। और ये हो गया। अब इसके बाद इसमें और कैसे जोड़ेगा वो सोच रहे होंगे ना, यहाँ फेस जोड़ेंगे, रेगुलेटर जोड़ेंगे, तो अब वही बताते हैं आपको। पहले तो ये लाइट का भी पॉइंट कर लेते हैं, अंधेरा हो रहा है, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद जो है एक वाला हमारा रेड वाला टेप लगा है, वो भी हमारा क्या है, लाइट का है, तो इसको भी ऊपर ही रखना है, ये देखिए, तो देखिए ये फैन का और लाइट का हमारा two way switch का वायर लग गया और सिंपली क्रॉस कनेक्शन हुआ है, ठीक है। तो अभी हम लोग यहाँ पर क्या करने वाले हैं, एक में फेस डालने वाले हैं। तो सोच रहे फेस कैसे डालेंगे, यहाँ पर हम लोग को दोनों पे नहीं करेंगे, एक पे करेंगे और एक पे हमारा जो रेगुलेटर है, तो ये क्या करेंगे, एक रेगुलेटर का वायर हम लोग लेंगे फेस को है और ये कंटिन्यू फेस डाल देंगे रेगुलेटर पे और इसको स्विच पे ट्विस्ट करना है, ठीक है, स्विच के बीच वाले टर्मिनल पे। ये देखिए ये हमारा जाएगा फेस पे और ये देखिए यहाँ पर कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। और आप सोच रहे होंगे एक एक पॉइंट और बच रहा है, उसको कैसा करेंगे स्विच पे ना, तो चलो वो भी बताते हैं आपको। ये देखिए ये हमारा क्या है, रेगुलेटर का वायर है, ठीक है। तो रेगुलेटर का वायर जो है हम लोग क्या करने वाले हैं, जो हमारे फैन का स्विच है ना, बीच वाले टर्मिनल पे पॉइंट करेंगे, क्योंकि रेगुलेटर को यहाँ पर से ऑपरेट करना है। ये देखिए यहाँ पर बीच टर्मिनल पे पॉइंट कर देते हैं और ये हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है। हल्का सा चेंजेस होगा, खाली रेगुलेटर बस ये हुआ, ड्राइंग देखा है वैसे ही हमारा काम हो गया, देखिए, ठीक है, क्रॉस स्टेप का। और ये देखिए यहाँ पर रेगुलेटर भी, और देखते हैं यहाँ पर फैन काम करता है कि नहीं, तो आपको कैसा लगा। तो ये देखिए अभी हम लोग ऑन करके देखते हैं, इसमें हमारा लाइट है, देखिए लाइट जल गया यहाँ पर, एक्टिव लाइट। और उसके बाद फैन दिखाते हैं आपको, देखिए दूसरे वाले पे फैन है और ये फैन हो गया, ठीक है। और ये फाइनल हो चुका हमारा wiring कंप्लीट। और आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नहीं तो हम लोग ड्राइंग मेंशन कर देंगे हमारे यूट्यूब पे डला हुआ काफ़ी जगह हमारा two way switch का, आप उसको देख के ये डब्लू कनेक्शन कर सकते हो। और चलो यहाँ पर दो तीन केबल टाई लगा देते हैं और ये बोर्ड को फिटिंग कर देते हैं और ये फाइनल हो चुका, यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और इसमें हम लोग आपको एक बात बताना चाहें, ये देखिए यहाँ पर हमारा फेस जा रहा है, ठीक है। ऐसा स्विच ऑन करने से फेस जाना चाहिए जैसे ऑफ पोजीशन में, नहीं तो डब्लू नहीं रहेगा तो इसमें सीधा सीधा में हमारा जो स्विच बंद रहने से भी लाइन सप्लाई जाते रहता है, तो इसमें लाइन नहीं जाता, देखिए, ठीक है। तो आपको लेके चलेंगे वहाँ पर और आउटपुट पे दिखाते हैं। ये तो हमारा इनपुट हो रहा है इधर से, हम लोग जहाँ से हमारा फैन और लाइट पॉइंट जुड़ा हुआ है ना बीच वाले टर्मिनल पे, उसमें आपको लेके दिखाते हैं, ठीक है। ये बंद है और अभी उधर ये पैक करवा देते हैं, उधर आपको लेके दिखाते हैं। दोस्तों वहाँ का बोर्ड फिटिंग हो गया कंप्लीट और यहाँ पर हम आपको एक टेस्टिंग दिखाने वाले हैं। ये देखिए हम लोग जो इधर पैरेलल में ऐसे सीधा सीधा कनेक्शन है ना, तीन नंबर वाला, ये चौथा वाला क्यों करते हैं आपको बताते हैं। यहाँ पर देखिए चौथा वाला डब्लू वाला क्यों करते हैं, ये देखिए जैसे कि हमारा ऑफ पोजीशन में रहेगा, ये देखिए यहाँ पर फेस नहीं आएगा। और किसी को भी जैसे पंखे रिपेयरिंग करना है, लाइट रिपेयरिंग करना है तो करंट नहीं लगेगा, नहीं तो काफ़ी जगह प्रॉब्लम होता है। इससे हम लोग को two way switch से करंट कंटिन्यू फ्लो होते रहता है ऑफ पोजीशन में। जैसे ऑफ पोजीशन रहेगा ऐसा तो ये करंट फ्लो होते रहता है, तो इसीलिए हम लोग डब्लू वाला कनेक्शन करते हैं। ये बेस्ट बेस्ट है हमारा two way switch के लिए। और आप भी इस तरीके से करना और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा हंड्रेड परसेंट। और नया wiring कर रहे हो तो पहले यही काम करना है, ठीक है। वायर को मत देखना, बचाने के चक्कर में दिवाला निकल जाएगा घर वाले का, तो इसलिए पहले से प्लानिंग कर लो इस तरीके से, प्रॉब्लम नहीं होगा। तो हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और देखिए इससे तो बहुत आग ही कर रहा था बोल रहे थे पंखे से, लाइट से, तो देखिए अभी कहाँ आग ही कर रहा है। इसको बंद कर देते हैं, स्विच को ऑन ऑफ कर रहे हैं, देखिए आग ही कर रहा है, कुछ भी निकलेगा क्योंकि ये शॉर्ट सर्किट नहीं होगा यहाँ पर। अभी होगा तो खाली स्प्रिंग ख़राब, नहीं तो two way switch ख़राब होगा, जलेगा नहीं। जैसे ये हमारा पुराना स्विच जला है ना, ये ऐसा नहीं जलने वाला। तो चलो इसको दिखाता हूँ आपको कैसे तरीके से बुरी तरीके से जला हुआ है। तो सिंपली यहाँ पर हम लोग खोल लेते हैं इसको, ठीक है। देख रहे हो किस तरीके से जला हुआ है, पूरा पिघल गया, इसीलिए इतना शॉर्ट सर्किट हुआ था और जल गया था, पूरा लाइट हो गया था घर का बंद। और ये देख रहे हो यहाँ पर पूरा आग लग गया था मेटल बॉडी में। अच्छा हुआ भगवान की दया से यहाँ पर वायर लोग नहीं जला तो, और ये पूरा स्विच पिघल गया, इस तरीके से जलता है ये हमारा two way switch. और ये कनेक्शन तो बिल्कुल मत करना, मेरे बात मानोगे तो। और ये हम लोग जो wiring की है उसी wiring को फॉलो करना और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कभी भी आपका two way switch ख़राब नहीं होगा। तो चलो यहीं पर वीडियो समाप्त करते हैं दोस्तों। आपको पता चल गया किस तरीके से स्विच जला है और हम लोग फाइनल कर चुके हैं और फैन और लाइट दोनों वर्क कर रहा है, आप देख सकते हो रूम का। और ये भाई का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और इसको पैक कर देते हैं फाइनल। तो दोस्तों फाइनल यहाँ पर हमारा लाइट और फैन अच्छे तरीके से वर्क हो रहा है। दोस्तों आज का वीडियो कैसा था, रिपेयरिंग वाला जो हम लोग फुल वीडियो डिटेल के साथ बताया, डायग्राम लेके आए और आप लोग के लिए पूरा डिटेल शेयर किए हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम होता है तो ये सॉल्व कर सको इस तरीके से। तो दोस्तों वीडियो कैसा था कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छे लगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना ताकि ऐसा सा रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहते। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम, जय जगन्नाथ।